हेलो एवरीवन, कैसे हो? I hope कि आप सभी लोग ठीक होंगे। मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं study with Abhishek. Study with Abhishek, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हो, और ये जो है ये मेरा Telegram group है। Telegram group में आ, कुछ अपडेट्स आई हैं, कुछ कैंडिडेट्स ने कुछ फोटोज़ भेजी हैं और कुछ स्क्रीनशॉट्स हैं जो कि उन्होंने अपनी लॉगिन आईडी का सेंड किया है। उसमें क्या है वो आपको बताने वाला हूं। साथ ही साथ लाइव भी आपको लॉगिन करके मैं दिखाऊंगा एक कैंडिडेट का कि उसमें क्या डिटेल्स हैं। बेसिकली है क्या चीज़ इसमें इसमें है कि जो करंट अपॉर्चुनिटीज होती हैं जब आप लॉगिन करते हो इंडियन नेवी की ऑफिशियल वेबसाइट पे, और वहां पे ऑफिसर सेलर के लिए लिख करके आता है कि कोई जॉब अवेलेबल नहीं है। अगर होती है जॉब अवेलेबल तो वो शो करता है कि हाँ ये जॉब अवेलेबल है, ठीक है। तो वो अभी कुछ चेंजेस दिखाई पड़ रहे हैं उसमें, वो क्या है और क्यों दिखाई पड़ रहा है वो भी आपको इस वीडियो में ही बताने वाला हूं। और साथ ही साथ ये स्क्रीनशॉट तो दिखाऊंगा ही, इसकी वजह क्या है ये भी बताऊंगा, और क्या सच में वहां पे वैसा शो हो रहा है, अगर आपकी आईडी में नहीं शो हो रहा है तो क्यों नहीं हो रहा है वो भी आपको समझाने वाला हूं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले ये बोलना चाहूंगा कि अगर आप चैनल पे नए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इंडियन नेवी की हर एक अपडेट पाने के लिए और बेस्ट तरीके से तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। और डिस्क्रिप्शन में लिंक है Telegram Channel, Telegram Group का, जरूर ज्वाइन कर लेना। वहीं पे ये सब चीजें जो अपडेट्स होती हैं मैं डालते रहता हूं, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है। शुरू करते हैं और बात करते हैं। यहां पे आप जैसे कि देख रहे हो कि ये आपने लॉगिन करा ऑफिशियल वेबसाइट पे इंडियन नेवी की, करंट अपॉर्चुनिटीज जो होती है यहाँ पे क्लिक करते ही कुछ इस तरीके से चीजें आ जाती हैं, ऑफिसर और सेलर करके, ठीक है। अब इसमें आता क्या है, there are currently no jobs opportunities available at this moment, ये पहले चीजें आती थी, ठीक है। और कुछ इस तरीके से ये पुराना स्क्रीनशॉट मान लेते हैं हम, या फिर पहले की चीजें मान लेते हैं इसे। There are currently no jobs opportunities available at this moment, ठीक है। ये जो दूसरी स्क्रीनशॉट है इसे ध्यान से देखना, इसमें भी सेम वही सब कुछ है, ठीक है। करंट अपॉर्चुनिटीज पे क्लिक किया इन्होंने, उसके बाद करंट अपॉर्चुनिटीज यहाँ पे दिख रहा है आपको, सेलर और ऑफिसर दिख रहा है, सेलर पे क्लिक किया, you can apply for these jobs, okay, no records available यहां पे लिख कर आ रहा है, नो रिकॉर्ड्स अवेलेबल यहां पे लिख कर आ रहा है, ठीक है। अब आप लोगों का सवाल है कि क्या ये एडिटेड हो सकती हैं, क्या ये डिटेल्स एडिटेड हो सकती हैं? देखो, जिस भी कैंडिडेट ने भेजा है, ठीक है, अगर आप ये वीडियो देख रहे हो, मुझे या किसी भी यूट्यूब चैनल की वीडियो आप देखते हो, उनको आप सेंड कर दो, किसी को भी सेंड कर दो, मुझे फर्क नहीं पड़ता। अगर आपके लॉगिन डैशबोर्ड में ये चीजें शो हो रही हैं तो आप सिर्फ दस, पंद्रह या बीस सेकंड की एक वीडियो रिकॉर्ड करो, जो कि आप रिकॉर्ड कर सकते हो जैसे मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा हूं वैसे ही, और उसके बाद रिफ्रेश करके और दिखा दो कि हाँ ऐसे शो हो रहा है, तभी ये माना जाएगा कि हाँ ऐसा हो सकता है। क्यों ऐसा बोल रहा हूं वो अब मैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर चलकर दिखाता हूं कि क्या है इसके पीछे की मेन वजह।
तो ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गया हूं मैं, यहां से लॉगिन करके और हम देखेंगे कि आ, क्या डिटेल्स हैं। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन जो कि अनअकैडमी के रिगार्डिंग है वो मैं देना चाहूँगा। अगर आपको जानना हो तो ज़रूर देखना, अदरवाइज आप स्किप भी कर सकते हो, ठीक है, कोई चक्कर नहीं है। ये रही इन्फॉर्मेशन, उसके बाद आगे बात करते हैं। तो अनअकैडमी एक बार फिर से all India mock test N D A two twenty twenty one के लिए लेकर आ गई है। ये लाइव हो चुकी है मॉक टेस्ट अनअकैडमी पर दस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस से। ये किस लिए है? ये इसलिए है कि ताकि आप ट्रैक कर सको अपनी प्रिपरेशन को, इवैल्यूएट कर सको कि आपकी प्रोग्रेस कितनी है एनडीए मॉक टेस्ट लगा करके। ये लाइव मॉक टेस्ट होती है और जो नेक्स्ट मॉक टेस्ट आएगी वो सत्रह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को आएगी। तो मेक श्योर कि आप इनरोल करो उसमें और अच्छा स्कोर करने की कोशिश करो, अपने आप को एनालाइज करो। साथ ही साथ अनअकैडमी पे गर्ल्स के लिए जो है नई बैच आ गई है, स्टार्टिंग उनतीस सितंबर से हो चुकी है। एम एन डी ए दो हज़ार इक्कीस बैच है, इसमें गर्ल्स इनरोल कर सकती हैं। साथ ही साथ अगर हम बात करें ऑफर्स की तो एनडीए का सब्सक्रिप्शन अगर आप लेते हैं तो आपको सिक्स मंथ पे वन मंथ फ्री और ट्वेंटी फोर मंथ पे फोर मंथ की सब्सक्रिप्शन फ्री मिल जाएगी। अगर आप एनडीए के लिए सब्सक्रिप्शन लेते हो बारह मंथ की तो बारह मंथ की एसएसबी सब्सक्रिप्शन फ्री मिल जाएगी। ये ऑफर छह से चौदह अक्टूबर के बीच में ही लागू होगी। साथ ही साथ ऑफ यहां पे और भी बैचेज हैं, super thirty N D A two special batch है एनडीए टू के लिए, दुर्गा एनडीए बैच है, ये भी एनडीए टू के लिए है, पावर बूस्टर कोर्स है, एक्सक्लूसिव पच्चीस सौ प्लस एमसीक्यूज आपको देखने को मिलेंगे, तेरह अक्टूबर से तेरह नवंबर तक चलेगी। साथ ही साथ त्रिशूल, ये एयरफोर्स एक्स ग्रुप के लिए बैच कोर्स है, glory air force Y group के लिए है जो कि तेरह अक्टूबर को शुरू हो रही है, इसके लिए भी आप इनरोल कर सकते हो। इनरोल कैसे करना है, सबसे पहले आपको अनअकैडमी लर्निंग ऐप को इंस्टॉल करना है, उसके बाद गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से आपके सामने आ जाएंगी सारी डिटेल्स। प्राइसिंग क्या है, अगर आप air force navy coast guard का लोगे तो ऐसा कुछ प्राइसिंग आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद यहां मेरा कोड डाल देना A B study ten, ten percent discount आपको इस पे भी मिल जाएगा। अगर आप एनडीए के लिए लेना चाहोगे तो उसके लिए प्राइसिंग अलग होगी, जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हो। यहां पे भी आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। कोड जरूर याद रखना A B study ten, link description में अवेलेबल है। जाओ फायदा उठाओ, अपना सब्सक्रिप्शन बाय करो और फायदा उठाओ, अच्छी तैयारी करो। Let's crack it. तो मैं ऑलरेडी लॉगिन कर चुका हूं किसी कैंडिडेट की आईडी से, लेकिन ये होम पेज है ज्वाइन इंडियन नेवी की। यहां से अब हम देखेंगे। सबसे पहले तो ये जो थ्री लाइंस है यहाँ पे क्लिक करना होता है हमें, तो क्लिक कर लेता हूँ। अब यहाँ लॉगिन और साइन अप का ऑप्शन आता है, बट यहाँ पे my account आ रहा है क्योंकि मैंने ऑलरेडी लॉगिन कर रखा है। तो अब मैं क्लिक कर देता हूँ my account पे और यहाँ से आप देखोगे कि लॉगिन कर लिया मैंने, ठीक है। ये देख सकते हो आप अपनी स्क्रीन पर। ओके, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे यूजर प्रोफाइल है, करंट अपॉर्चुनिटीज हैं, एप्लीकेशन स्टेटस है, कॉन्टैक्ट विद रिक्रूटर है, ये सब चीजें हैं, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। सभी चीजें आपको दिखाई पड़ रही होंगी। अब हम करेंगे क्या, यहाँ करंट अपॉर्चुनिटीज पे क्लिक करेंगे, ठीक है। चलिए क्लिक कर देता हूं मैं।
अब थोड़ा नीचे चलते हैं, यहाँ पे आधार वेरीफाइड दिखा रहा है, देख सकते हो आप आधार वेरीफाइड। ओके, अब यहाँ ऑफिसर और सेलर की अगर आप चीज देखते हो, there are currently no jobs opportunities available at this moment. ये साफ साफ यहाँ पे लिखा गया है किसके लिए, ऑफिसर के लिए। अब इसको मैं चेंज करके, जो ये ऑफिसर है यहाँ पे चेंज करके मैं सेलर करता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। सेलर पे क्लिक किया मैंने, सेम चीज यहाँ पे भी लिख कर आ रही है, there are currently no jobs opportunities available at this moment, यानी कि दोनों चीजें सेम वैसे ही लिखकर आ रही है। अगेन मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे ऑफिसर पे कर दिया, सेलर पे कर दिया। टाइमिंग आप देख रहे हो तीन बज के उनतीस मिनट अभी हो रहा है। मैं रिफ्रेश भी कर देता हूँ, यहाँ पे रिफ्रेश भी कर दिया मैंने। अगेन मैं रिफ्रेश कर देता हूँ एक बार और, तो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे फिर से रिफ्रेश कर दिया मैंने, सेम चीज वैसे ही लिखकर आ रही है। और ये एकदम ये रियल टाइम में आपको मैं शो कर रहा हूँ, ठीक है। अब ये ऐसा क्यों हो रहा है, आप लोग भी सोच रहे होंगे कि आखिर ऐसी चीजें क्यों हो रही हैं, जब होना होता तो वो एक्चुअल चीज आपको दिखानी चाहिए थी। थोड़ा सा मैं आपको दिखाना चाहता हूं उस फोटो को एक बार फिर से। तो इन फोटोज को आप देख सकते हो, यहाँ पे कुछ इस तरीके से ये चीजें लिख कर आ रही हैं, ठीक है। तो ये देखो नो रिकॉर्ड्स अवेलेबल। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि ये बिल्कुल झूठ है, लेकिन अब इसका रीजन क्या है, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ तो इनका पता नहीं चल रहा है। मे बी आप लॉग इन करो तो आपको भी ऐसा शो हो, लेकिन अगर ऐसा शो नहीं हो रहा है तो ये सिंपल सी बात है कि सबको शो होना चाहिए, ठीक है। लेकिन अगर बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिनको ऐसा शो हो रहा है तो एक मेन रीजन हो सकता है, वो मैं अब आपको दिखाने जा रहा हूं। देख लो एक बार फिर से, नो रिकॉर्ड्स अवेलेबल ऐसा कुछ लिख कर आ रहा है, ठीक है। तो अगेन मैं यहाँ पे आ गया, जो डैशबोर्ड है इनका वहां पे। अब यहाँ डैशबोर्ड में आपको दिखाता हूँ, ये देख सकते हो सोलह चार दो हजार एक, इनकी डेट ऑफ बर्थ जो है वो सोलह अप्रैल दो हज़ार एक है। कब है? सोलह अप्रैल दो हज़ार एक। और आपको पता है अगर ये वैकेंसी आती है तो दो हज़ार एक वालों के लिए बहुत मुश्किल होगा, या फिर ये समझ लो कि चांस ही नहीं है सोलह चार दो हज़ार एक के कैंडिडेट्स के लिए, क्योंकि ऑफिशियली ये, ये अनएलिजिबल है। तो मे बी ये एक रीजन हो सकती है कि ये इनका शो ना कर रहा हो, अदरवाइज मुझे कोई और रीजन दिखाई नहीं पड़ता है। अगर ऐसा कुछ नहीं है और अगर सबके साथ वैसा ही सेम शो हो रहा है, that means कि ये बिल्कुल ही फेक चीज है। और अगर ऐसा नहीं होता है, अगर आपको शो होता है कि हाँ नो रिकॉर्ड्स फंड कुछ इस तरीके से दिखाता है इस इस चीज की जगह पे कि there are no currently jobs opportunities available की जगह पे वो लिख कर आता है, तो फिर आप समझ लेना कि ये डेट ऑफ बर्थ की वजह से हो रहा है। जो लोग एलिजिबल है उनको शो कर रहा है, जो लोग एलिजिबल नहीं है उनको शो नहीं कर रहा है। लेकिन ये उसी केस में होगा जबकि आपको नहीं शो हो रहा हो, यानी कि आपको नो अपॉर्चुनिटीज फंड या फिर ऐसा कुछ लिख कर ना आ रहा हो। कैसा लिख के आ रहा हो वो एक बार फिर से मैं आपको दिखा देता हूं। तो आपको अगर ऐसी चीजें नो रिकॉर्ड्स अवेलेबल लिखकर आ रहा है तो आप ये चीज बताना, ठीक है। कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करके बताना, मैं वेट करूंगा कितने लोगों का ऐसा होता है। और अगर आपको ऐसा कुछ लिखकर आ रहा है, ठीक है, तो फिर सबका जब ऐसे ही आ रहा है तो that means कि वो सिंपल सी बात है, फेक है। लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये डिटेल हो सकती हैं चीजें, क्योंकि बहुत ही सही तरीके से और बहुत ही साफ साफ लिखा गया है, ठीक है, साफ साफ लिखा गया है, आप जैसा कि यहाँ देख सकते हो। तो मुझे नहीं लगता, फिर भी अगर होती हैं तो आप जरूर मुझे बताना कमेंट सेक्शन में कमेंट करके, और उसके ऊपर भी मैं चीजें क्लियर कर दूंगा। तो अभी यही है कि अगर डेट ऑफ बर्थ में प्रॉब्लम होगी तभी ऐसा हो रहा होगा, अदरवाइज कोई और रीजन नहीं होता है। सबका शो होना चाहिए सेम, जो कि एक बंदे का शो हो रहा है वो सभी का शो होना चाहिए, अदरवाइज किसी का नहीं होना चाहिए, है ना। तो ये चीजें थी, होप कि मैंने क्लियर की हो। अगर आपके मन में कोई और डाउट है कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहते हो जरूर बताना। और अभी तक अगर आपने मुझे अनअकैडमी पे फॉलो नहीं किया तो जाओ फॉलो करो, लाइव क्लासेस देखो वहां पे, क्योंकि पढ़ाई करना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, A B study ten free unlock code है, इनरोल करो, फायदा उठाओ। Telegram channel, Telegram group का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाओ ज्वाइन करो। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, शेयर एंड लाइक जरूर करना इस वीडियो को। मिलता हूं एक और वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखो। Thank you so much everyone.